नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि Enter Airmail ID क्या होती है, आप उसे लॉगिन कैसे करोगे, क्या आप अपने मोबाइल में ही उसे लॉगिन करोगे या आपको उसको लॉगिन करने के लिए अलग डिवाइस की आवश्यकता पड़ेगी। तो आज की वीडियो मैं आपको बहुत ही बारीकी से इंफॉर्मेशन दूंगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएं कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है। और यदि आपने अभी तक मुझे Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप भी ज्वाइन हो जाएं मेरी Telegram की फैमिली में भी। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कि Enter Airmail ID क्या होती है। दोस्तों यहाँ पर मैं, यदि आप Jio Pos Plus के रिटेलर हैं या आप जियो पोज लाइट के रिटेलर हैं तो दोस्तों जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से इंफॉर्मेशन दूंगा तो वो आप सभी के लिए है, तो वीडियो को जरा ध्यान से देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शुरुआत से। दोस्तों यदि आप एक Jio Pos Plus के रिटेलर है और आपने अपना Jio Pos Plus को अपडेट कर लिया है तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मिला होगा Online Order ASP। अब दोस्तों जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि आप चले जाते हैं एक दूसरे पेज पर जहां पर लिखा आता है Enter Airmail ID और नीचे की तरफ मोबाइल नंबर और उनके बाजू में आपको एक बारकोड देखने को मिलता होगा। तो यहां पर मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर जो है आप अपने उस मोबाइल में इसको आप लॉगिन नहीं कर पाओगे। उसको लॉगिन करने के लिए दोस्तों आपके पास लेनोवो की एक टैबलेट होनी चाहिए। दोस्तों वो लेनोवो की टैबलेट आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर या जेएससी से वो मिल जाएगी। अब दोस्तों यदि आप जो है उसी मोबाइल में ट्राई करके देखेंगे तो दोस्तों आप उसको जो है लॉगिन नहीं कर पाओगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसका लॉगिन करने का प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले आप एक टैबलेट खरीदेंगे और टैबलेट खरीदने के बाद अपना लापू जो नंबर है उसी मोबाइल में डालोगे, यानी कि उसके फर्स्ट स्लॉट में अपना लापू नंबर, जो भी आपका जियो का लापू नंबर है, लापू नंबर एंटर करने के बाद आपको Jio Pos Plus उसके अंदर इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर के माध्यम से। दोस्तों वहां से आप डाउनलोड कर लोगे प्ले स्टोर से Jio Pos Plus को और यहां पर जो उसे लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहां पर आप पूरा प्रोसेस वहीं पहुंच जाओगे online order और AS, online order ASP पर क्लिक करके। तो दोस्तों यहां पर जो है आपकी जो भी, जो भी आपकी लॉगिन आईडी है दोस्तों जीरो अड़सठ वाली या जीरो सत्तर या जीरो बहत्तर वाली, तो वो आपको वहां पर दर्ज करनी है। दर्ज करने के बाद दोस्तों या तो आप उसमें दो ऑप्शन दिए, या तो आप अपना लापू नंबर एंटर करें और बारकोड स्कैन करें, या आप अपनी जीरो अड़सठ वाली या जीरो सत्तर वाली या बहत्तर वाली जो भी, या Jio Pos Plus के रिटेलर हैं तो जीरो अड़सठ वाली आईडी आपको ऊपर देनी है। और दोस्तों यदि आप एक जियो पोज लाइट के रिटेलर हैं तो आपको जीरो सत्तर वाला जीरो बहत्तर वाली जो भी आपकी लॉगिन आईडी होगी वो आपको ऊपर डालनी है। इसके बाद सेकंड काम आपको क्या करना है, आपको राइट साइड में दिख रहा होगा एक बारकोड स्कैन करने के लिए।
जो भी आपके पास डिवाइस है उसका डब्बा होगा, उसमें आपको एक बारकोड देखने को मिला होगा। दोस्तों यहाँ पर जब आप ले आओगे तो आपको यहाँ पर उस बारकोड को स्कैन करना है और दोस्तों यहाँ पर जो है नेक्स्ट स्टेप आता है, आपके लापू नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको वहां पर दर्ज कर देना है। उसके बाद आप उसको सबमिट कर दोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो Online Order ASP का जो भी पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद समझिए जैसे कि आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट या पेटीएम के माध्यम से जो है आप कोई भी सामान ऑर्डर करते हैं और उसको खरीद लेते हैं और पेमेंट कर देते हैं, तो दोस्तों इसी प्रकार से Online Order ASP work करने वाला है। दोस्तों यदि आपको कोई डाउट हो, कोई परेशानी हो तो दोस्तों आप यदि मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उसका भी मैंने इंतजाम करके रखा है। मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे Facebook पेज का लिंक मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो चले जाएंगे सीधा Facebook पेज पर। सबसे पहले आपको हमारे Facebook पेज को लाइक करना है। लाइक करने के बाद दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में एक व्हाट्सअप का आइकन दिखेगा, आप व्हाट्सअप के आइकन पर क्लिक करके करोगे तो दोस्तों यहाँ पर मैं चला आऊँगा आपके व्हाट्सअप में। यदि आपको कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो आप मुझे व्हाट्सअप के जरिए कॉन्टैक्ट जरूर करें। तो लेता हूं मैं इजाज़त, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।